हेलो फ्रेंड्स, माइने में सिवा और वेलकम टू माई चैनल क्लासिक ज्यान आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरा पसांड काल या पहले लेथिक एज़ के बारे में वह उनके टाइप्स के बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को जिस समय में आरंबिक मनुश्य पत्तर का प्रियोग करता था उस समय को पूरा तत्वे विदो ने पूरा पासांड काल नाम दिया है पूरा पासांड काल युग उन सभी योगों मैंसे एक पहला ऐसा युग है जिसमें मनुष्य कहा जाता है सबसी अधिक दिनों तक जीवित रहा अब बात करते हैं पहले लेतिक सब्द किस से मिलकर के बना है और इसका अर्थ क्या है तो पहले लेते ग्रीक भासा का एक सब्द है जिसमें पहली उसका अर्थ होता है प्राचीन एवं लिथोस का अर्थ होता है पासान अब जान लेते हैं कि मनुष्य इस युग में क्या भूजन किया करता था कहा जाता है मनुष्यों का सारा जीवन पूर्ण रूप से प्रकर्ती पर निर्वर्था बे आगिठक यानि सिकार से अपना भोजन कंदमूल प्राप्त करते थे इसलिए इस युग को आगिठक एवन खाक संग्रहक काल भी कहा जाता है अब बात करते हैं कि भारत में पूरा पासान कालीन युग में मनुष्य कहा रहता था तो भारत में पूरा पासान कालीन मनुष्य के सारे कपसे समय कहीं से भी प्राप्त नहीं हुए हैं क्यूंकि उनका कोई इस्थाई निवास नहीं हुआ करता था लेकिन कई सारे पूरा तत्वे बिदों का यभी मानना है कि पूरा पासान काल में मनिश्य गुफाओं में रहा करते थे जसा कि हम सबी लोग जानते हैं कि आग का विस्कार एक लाक बर्स इसापूर पहले हो चुका था लेकिन इस काल में मनश्य को अगनी का ग्यान तो था लेकिन बेस के उपयोग से अभी भी अनविग्य थे बेस का इस्तमाल करना अभी भी नहीं जानते थे पूरा पासांड कालीन मनश्य चित्तकारी भी करता था जिसका प्रमाड हमें उन गुफाओं से मिलता है जिन गुफाओं में रहा करके थे पूरा पसान काल में हमें गैंडा और जंगली बैलों के अनिक कंकाल मिले हैं इससे अनुमान लगाया गया है कि इन शित्रों में इस योग में आज की तुल्णा में अधिक बर्सा हुआ करती थी ऐसा अनुमान इस आधार पर लगाया गया है कि गैंडा और जंगली बैल नमी बाले इस्थानों में रहना पसंद करती है जैसे कि पूरा पसंद काल या पहले लेतिक एज की काल अब दी जानदा थी इसलिए इस योग को तीन भागों में वक्त किया गया है पहला निम्न पूरा पासाण काल यानि लोर पालिलेथिक एज दूसरा मद्न पूरा पासाण काल यानि मिडल पालिलेथिक एज और तीसरा उच्छ पूरा पासाण काल यानि अपर पालिलेथिक एज अब एक एक करके इन तीनों भागों की विसेस्ताएं जानेंगे सबसे पहले आता है निम्नपूरा पासान काल यानि की लोर पैलिलेथिक एज इस काल से मानब पूले तहा क्वार्टाइज पत्थर का उप्योप करते थे इसके उपकरण सर्वपिर्थम मदरास के समी बादम दुराई तथा अतीर अपक्कम से प्राप्त किये गए है सर्वपिर्थम रॉबर्ड ब्रोस फूट ने 1863 इश्बिये में मदरास के पास पलबरम नामकिस्थान से प्रिथम हैंड एक्स यानि की हाथ की कुलाडी प्राप्त की थी 1982 में अरुण सौनकिया ने मदर प्रिदेश के होसंगाबाद जिले में इस्थित हतनौर यानि नर्मदा नदी घाटी से मानप कबाल या खोपड़ी का जीवास में प्राप्त किया था जो भारत में प्राप्त मानप अपसेस का प्राचिंतम साख्छ माना जाता है निमनपूरा पासान काल के बाद आता है मदपूरा पासान काल यानि मिडल पहले लेथिक एज मदपूरा पासान काल में क्वार्टाइच पत्थरों के स्थान पर जैसपर, चर्ट, फ्लेट के पत्थर प्रियोक्त होने लगे थे फलकों की अधिक्ता के कारण इस काल को हस्मुक जीरज लाल संक्लिया ने इसे फलक संस्कृति की संग्यावी दी है फलक एक स्प्रकार का ओजार होता था जिसे पत्थर को तोड़कर बनाया जाता था इसके बाद आता है उच्चे पूरा पासांकाल या अपर पहले लेथेक एज इस युग के उपकरन बलैड होते थे विस्प बयापी संदर्ब में इसकी दो बलक्षड ताएं है सबसे पहली नई चमकम उदोग की स्थापना दूसरी आधोनेक प्रारूप के मानब होमोसोपियंस का सर्व प्रथम उदै बैलन घाटी के लोहन दाला चेत्र से विस्प की सबसे प्राचीन तमस्थी निर्मित इस्त्री की मूर्ती यानि मात्र देवी प्राप्त की गई है इसके साथ वीडियो खतम होती अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीस वीडियो का लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि आप ऐसी इंपुमेटिव वीडियो समस्थ ना करें थैंक यू फॉर वाचिंग